संसत के शीत कालीन सत्र के दौरान लोकसभावे दिल्ली में प्रदूशन के मुद्धे पर चर्चा हुई इस दौरान बीजेपी और कॉंग्रेस ने अपनी अपनी बाते रखे दोनों ही पार्डियों ने केजरिवाल सरकार को जम कर घेरा जब दिल्ली में हर वर्ष ये प्रदूशन की समस्या उत्पन होती है तो सरकार की तरफ से सदन की तरफ से इस समस्या पर निजात पाने के लिए आवाज क्यों नहीं उठती है क्यूं लोगों को उच्टम न्याले का दर्वाजा खट-खटाना पड़ता है क्यूं उच्टम न्याले को निर्देश देने पड़ते हैं कि दिल्ली की आवों हवा को ठीक करने के लिए केंद्र सरकार को राज सरकार को जो आस पास के प्रदेशों की राज सरकारे हैं उनको ये कदम उठाने चाहिए ये बहुत एक गंभीर विशे है क्योंकि जब पुलिटिकल इग्जेकिटिव जब सरकार जब सदन अपनी जगे छोड़ता है तो उस जगे को भरने के लिए बाती जो संविधानिक संस्थाएं हैं वो अग्रसर हो जाती है और इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि इस सदन से आज एक संदेश जाना चाहिए पूरे देश को कि हम सब लोग जिनको भारत की 124 करोड जनता ने चुनकर अपना प्रतिनिदी बना कर यहां पर भेजा है ये जो प्रदूशन की समस्या है इसके प्रति संवेधन शील है इसके प्रति गंभीर है कि air pollution state subject है जब ये state subject है तो क्या ऐसा हम कुछ नहीं कर सकते कि कोई ये state जान बूच करके इस पे अपने सिर्फ बहाने बाजी करता रहे तो उसको कुछ punishment तैय किया जाए उसके लिए कुछ ऐसा कारवाई हो जिससे उसको जरता के बीच बताया जा सके कि आप अपने responsibility से भाग रहे हो जहां तक डिली में दो तिन बाते हम आपको आपकी जानकारी में लाना चाहते हैं मानियत ज्यक जी डिली में air pollution को जैसा भी मेरे साथी गौतम गमीर जी ने कहा डिली के air pollution को दूर करने के लिए यहां जो local bodies है उसके पास स्टेट से लगबग 9000 करोड के फंड आते हैं जिसको डिली सरकार ने deliberately उसको जान बुचके रोक दिया हमें जैसा हमारे साथी ने कहा कि हम प्रिंकलर्स मसीन जो एक गाड़ी चलती है पानी छिड़कता हुआ धूल को मारते हुए उसको खरीदने के लिए जो फंड दिली गौवर्मेंट के थ्रू आना चाहिए था उसे हमें सेंटरल गौवर्मेंट से लाना पड़ा हम नरेंदर बोदी जी का प्रदान मंतरी जी का धन्यवाद करते हैं उन्हों ने इसके लिए हमें सो करोड का लग से बज़ट दिया और सब जाके हमाजा भी हमारे सभी सांसर साथी कहीं भी देख सकते हैं एक गाड़ी चलती है और वो पानी का छिरकाव करते हुए आगे बढ़ती है अभी जो दिली में कुड़े का पहाड है उस पहाड को हटाने के लिए भी जो MCD के फंड्स आने चाहिए थे जो लोकल बोडिज है उसके लिए भी हमें सेंटरल गौवमेंट पे जाना पड़ा द्यग जी और पूरी दिली ट्राइ ट्राइ कर रही है एक सब्जेक्ट और वे आपके सामने लाना चाहता हूँ हाला कि आज हम सदन में ये कह सकते हैं कि नर 25 करोड का अलग से बजट हमें दिली में लगल लोकल बोडिज को मिला और हम आज ही सदन में कह सकते हैं देड़ साल में हम दिली के कुड़े के तीन पहाड को समत कर देंगे और एर प्रिल्यूशन पे बहुत बड़ी सफलता मिलेगी अंत में एक पॉइंट कहते हुए मानिय उस पराली को खरीदने के लिए कोई योजना स्टेट गोवर्मेंट बनाती हैं तीम दिज रुकार है हम भी हमारे कई साथियों से सहमत हैं क्योंकि कोई किसान सौक से पराली नहीं जलाता लेकिन हमारे दिली में पल्यूसन से बचने के लिए जो आइड किया गया उसका 200 करो में हम NCR की पराली खरीच सकते थे जो हमारे दिली की सरकार ने नहीं किया इस पर भी कुछ न कुछ यहां से निर्देश जाना चाहिए